पूरे दिन आपको किन किन संघर्षों से गुजरना पड़ेगा साथ ही किन उपायों को करके आप परिशानियों से छुटकारा भी पास सकते हैं तो चले शुरू करते हैं हमारा ये खास शो और जानते हैं कि आपका आज का राशिफल मेश राशी कोई शुप समचार प्राप्त हुगा ग्रै गोचर भागे विकास में सहायक हैं योजना को कारे रूप देने में सफलता मिलेगी उपाय निम्न मंत्र का 108 बार जाब करें ओम अम्रतलक्षे नमा व्रिशब राशी कारशेत्र में कोई विश्वास पात्र वेक्ती चल कर सकता है नौकरी में आपकी बौधिक शमता के कारण आपको समाज में मान मिलेगा राजनीतिक प्रतुनिधी पर आपकी श्रेष्टता सिद्ध होगी उपाय ओम राधे कृष्ण मंत्र का 108 बार जाब करें मिथुन राशी अधूरी योजना को कारे रूप देने में समय भाव के कारण कठनाई होगी व्यविसाय में तनाव होनी की संभावना है पडोसी से संबंद अच्छे होंगे उपाय बुद्ध मंत्र का अधिक से अधिक जाब करें करक राशी किसी महत्पून कारे में विग्ण आ सकता है कोई जरूरी काम बिगड सकता है कारशेत्र में नए सहयोगी लाबकारी सिद्ध होंगे उपाय भगवान शिव का गन्ने के रस से अभिशेक करें सिंग राशी नौकरी में इस्थान परिवर्तन होने के योग बनेंगे कारशेत्र में अतिधिक विस्थिता बनी रहेगी किसी अधूरे कारे के पूरे होने के योग है उपाय ओम नमशिवाय मंत्र का 108 बार जाब करें कन्या राशी किसी अन्य के विवाद में पढ़ने से बचे कारशेत्र में व्यर्थ व्यवधान आ सकता है यात्रा में कीमती सामान का विशेश ध्यान रखे उपाय श्रीभगवान विश्णुजी के आराधना करे तुला राशी व्यापार में अत्यधिक व्यस्तता बनी रहेगी किसी महत्वपूर्ण कारे के संपन होने से मनोबल में व्रिद्धी होगी धन संपत्ती को लेकर कोई उतावलापन ना करे उपाय गलत कामों से दूर रहें अपना काम इमानदारी से करें ब्रिशक राशी किसी सरकारी उजना का लाब मिलेगा व्यापार में नए साजेधार बनने से उन्नती होगी धन संपत्ती विवात को कोट कच्वहरी में जाने से रोके उपाय ओम सोम सोमाई नमा मंत्र का मोती की माला पर 21 बार जाप करे धनू राशी व्यर्थ भाग दोड एवं तनाप के साथ दिन की शुरुवात होगी कारिशेत्र में व्यर्थ वाद विवात से बचे व्यापार में नए सहयोगी लाबकारी सिद्ध होगे उपाय ओम शुम शुक्राय नमा स्विटिक की माला पर 108 बार जाप करे मकर राशी कारिशेत्र में कोई महत्वपून सफलता मिलेगी किसी प्रिय मित्र से भेट होगी व्यापार में नए सहयोगी बनेंगे उपाय गरीबों को लाल रंकी मिठाई खिलाए कुम्ब राशी घर मकान को लेकर कुछ समस्या आज सकती है कारिशेत्र में सुक सुविधा पर अधिक ध्यान रहेगा व्यापार में नए प्रयोग करने में जोखिम उठाना लाबकारी सिद्ध होगा उपाय ब्रह्मचरे का पालन करे मीन राशी किसी अभिन मित्र से भेट होगी कारिशेत्र में नए सहयोगी बनेंगे संतान पक्ष से शुप समचार मिलेगा उपाय कांसे के बरतन का दान करे जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी साबित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी देंचरया को जान सके खेर आज के राशी फल में वसित ना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहीं सीन्यूस भारत हर खबर आपके साथ